हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है राइट एज ए decimal. हमें इनको किसमें लिखना है? decimal. हमें दे रखा है सेवन अपॉन टेन दे रखा, हमें फ्रैक्शन में दे रखा है, हमें इनको decimal में करना। दो तरह से कर सकते हैं, या तो आप डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर हमारा कितना है? टेन है, टेन से डिवाइड कर दो, न्यूमिनेटर कितने? सेवन को। भाई ये सेवन छोटा है तो यहाँ पे पॉइंट लगा दो, यहाँ जीरो बढ़ जाएगा। भाई पॉइंट लगते ही क्वांटेंट में यहाँ जीरो बढ़ जाता है, तो टेन सेवन जा कितना हो जाएगा? सेवेंटी हो जाएगा। तो हमारा सिंपल आंसर पॉइंट सेवन आ जाएगा। या आपको देखना है सेवन अपॉन टेन है, हमें जीरो देखना है कितने जीरो है भाई, इसमें तो एक ही जीरो है अपॉन में, तो एक डिजिट के आगे पॉइंट लग जाएगा। जितने जीरो होंगे उतनी डिजिट के आगे पॉइंट लगेगा। यहाँ आप एक डिजिट है, एक जीरो है पहले, तो एक डिजिट के आगे पॉइंट, तो पॉइंट सेवन, तो ये हमारा सेम आंसर आ गया। या आप डिवाइड करो या आप सिंपल कर दो। जैसे यहाँ ट्वेंटी फाइव है, अपॉन कितना है? टेन है। भाई जीरो देखो कितने हैं हमारे पास, जीरो अपॉन में कितना है? एक जीरो, डिनोमिनेटर में एक जीरो है, तो एक डिजिट गिननी है, उसके आगे पॉइंट लग जाएगा। डिजिट हमें यहाँ से गिननी है राइट हैंड साइड से, ठीक है। वन, ये एक है तो इसके आगे पॉइंट, तो टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। या आप डिवाइड भी कर सकते हैं इसको, ट्वेंटी फाइव तो टेन टू जा ट्वेंटी, ये फाइव यहाँ पॉइंट लगेगा जीरो, टेन फाइव जा फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। यहाँ देखो फिफ्टी अपॉन कितना है? हंड्रेड है। भाई जीरो गिनो, वन टू, टू जीरो हमारे पास है, तो टू डिजिट के आगे पॉइंट लगेगा। यहाँ देखो वन टू डिजिट, तो पॉइंट फाइव जीरो हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दो जीरो थे, दो डिजिट के आगे पॉइंट लगेगा, तो टू डिजिट के आगे पॉइंट लग गए। ओके, ऐसे देखो थ्री टू वन अपॉन कितना है? वन थाउजेंड है। कितने जीरो है? वन टू थ्री, तो अब थ्री जीरो तो three digit, one two three point three two one. Okay, ऐसे फाइव वन नाइन अपॉन कितना है? वन लाख है, one two three four five zero है, one ten hundred thousand ten thousand lakh, one two three four five zero. अब वन टू थ्री बाई डिजिट तो थ्री है, वन टू थ्री, हमें तो फाइव जीरो है, हर हाल में फाइव डिजिट चाहिए, तो हम क्या करेंगे? टू जीरो लगा लेंगे, मतलब हम फाइव डिजिट बनाने में वन टू थ्री, अब कुछ नहीं है तो आप दो जीरो लगाए, यहाँ पे पॉइंट लगा दिया। Okay, twenty six upon one two three four five six है, one two three four five six. अब सिक्स जीरो है, यहाँ डिजिट कितनी है? टू है, भाई यहाँ तो टू है, हमें तो फोर डिजिट और चाहिए, तो फोर क्या लगाएंगे? जीरो लगाएंगे, पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। ओके।